भोपाल साइबर क्राइम टीम को बड़ी सफलता हात लगी है एटियम कार्ड बदल कर धोका धड़ी से पैसे निकालने वाले अंतरराज जी गैंग को पकड़ा है तीनों आरोपी बिगत तीन वर्सों से अलग-अलग शेत्रों में 500 लोगों को शिकार बना चुके हैं पुलिस के आला अधिकारियों के निर्देश पर पुलिस अधिक्षक जोन क्रमांक, वन अंकित जैस्वाल एवं पुलिस अधिक्षक साइबर क्राइम नीतू सीह ने टीम बना कर आरोपीयों को गिरफतार किया है आरोपित ताहिर हनीब सभी दोलपूर राजिस्थान निवासी है भोपाल से मुकेश सीह की रिपोर्ट बताबाना मुश्किल है क्योंकि कोई एक अकाउंट नहीं है जिससे पैसे निकले हैं एक व्यक्ति जिसका ATM काउंट ने यूज किया है उसके अकाउंट से पैसे गए है तो हमारे पास पैसे का तो अभी काउंट नहीं है बट इंटरोगेशन में जो निकल किया है इनका कहना ही लगभग 400-500 लोगों को इन्होंने अभी तक थीन साल में ठगा होगा इनके पास लगभग 61 ATM कार्ड मिले हैं तीन फोन्स मिले हैं हमको और तीन आधार काड और दो मोटरसाइकल हैं ATM कार्ड यह यह यूजुली जो जेब कत्रे होते हैं इनके अरिया के उनके पास से खरीदते हैं और जो में इनका सोर्स तो यही है कि जो इस तरह ही क्रिमिनल एलमेंट्स होते हैं जो वालेट चुराते हैं या जो चोरी में इन्वाल्ड होते हैं उनके पास से एक्स्चेंज वाले हैं क्योंकि एक्स्चेंज रोटेट होते रहते हैं जब जब यह लोग कारवाई करते हैं तीन से जादा लोग बिलकुल हो सकते हैं और हम लोगों ने यूजुली देखा है कि धौलपूर, भरभपूर साइट के जो इस टाइब के गैंग्स हैं ये ग्रुप में ही काम करते हैं तो फिलहाल हमारा जो क्राइम था उसमें तो ये तीन ही मौट अभी इनके पास जो है उसमें मौबाइल फोन से कहीं सारे अरूंड 60, 62, 65 हमारे पास इनके अलग-अलग क्रेडिट कार्ट अवेलबल हैं तो ये लोग जैसे बोपाल आये हैं बोपाल में लोगों ने शॉपिंग करी हैं मौल से और उसके बाद जैसे आठ हजार रोपय का जुदा खरीदा तो इसको चार-पांच हजार में इन्होंने गाउं में बेच दिया है दो अजार में बेच दिया है इस तरीके से इनको पैसे कमा देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना मुलें कर दो